हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज बहुत ही शानदार वीडियो लेके आई हूँ आपके लिए। ये इतना शानदार है कि आप हर कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्ज़ाम में यहाँ से पाँच से छः प्रश्न बनते ही बनते हैं और पटवारी में भी यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पढ़ना है, तो लास्ट तक देखिएगा। एक एक क्वेश्चन को अगर जो नहीं आता क्वेश्चन उसको नोट डाउन करते जाइएगा ताकि आपको वो याद हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत जगह से सर्च कर कर के जहाँ से ये प्रश्न बन सकते हैं, पिछले एग्ज़ाम में, भारत की परीक्षाओं में, व्यापम की परीक्षाओं में जो भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं तो वहीं से ये प्रश्न मैंने खोज कर लिखे हैं, तो ज़रूर पूरा का पूरा याद कर लीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, जो आवर्त सारणी है वर्तमान में, उसमें कुल कितने ज्ञात तत्व हैं? कुल ज्ञात तत्व मतलब लास्ट वाला जो रहेगा वो क्या रहेगा, 118 उसका परमाणु क्रमांक रहेगा, प्लूटोनियम उसका नाम है और वही सबसे लास्ट ज्ञात तत्व है। और इस प्रकार से कुल ज्ञात तत्व कितने हो जाते हैं, 111। कुल एक कुल ज्ञात तत्व कितने हो जाते हैं, 111। इन एक सॉरी 118, इन 118 में से प्रकृति से प्राप्त तत्व कितने हैं? 118 में से प्रकृति से प्राप्त तत्व कितने हैं? तो प्रकृति से मिले हैं अंठानवे तत्व। कितने मिले हैं? अंठानवे। कृत्रिम तत्व से निर्मित तत्व कितने हैं, मतलब कृत्रिम तरीके से बनाए गए कितने हैं, 20। अभी कहीं कहीं पे इसका आंसर 24 दिया है क्योंकि हाल ही में कुछ और चार जो तत्व खोजे गए हैं, तो अगर 20 की जगह अगर ऑप्शन में 24 आता है तो आपका आंसर 24 होगा, अगर 24 नहीं आता है तो आपका आंसर 20 होगा। कृत्रिम तत्व कितने हैं, 20। प्रकृति से प्राप्त तत्व है कितने हैं, अंठानवे। अंठानवे और 20 कितना हो गया, 118। तो याद रखिएगा 118 में प्रकृति से प्राप्त कितने हैं, अंठानवे हैं और कृत्रिम कितने हैं, 20 हैं। अब आपसे पूछे इन ज्ञात तत्वों में धातु कितनी है, धातु तत्वों की संख्या कितनी है? इन धातु तत्वों की संख्या है एक इक्यानवे। कितनी है, 118 में से धातुएं कितनी हैं, इक्यानवे हैं। आपसे पूछें अधातु कितनी है, तो इनमें से अधातु है 27। धातु कितनी है, इक्यानवे है। अधातु कितनी है, 27 है। और 7 जो हैं वो उपधातु हैं। उपधातु वो होती हैं जिनमें धातुओं और अधातुओं दोनों के गुण मौजूद होते हैं, उनको जैसे कि सिलिकॉन हुआ, जर्मेनियम हुआ, तो ये उपधातु कहलाती हैं। और उपधातु कुल कितनी है, उपधातु है 7। उपधातु कितनी है, उपधातु 7 हैं। धातु कितनी है, धातु इक्यानवे हैं। और अधातु कितनी है, अधातु 27 हैं। तीनों फैक्ट याद रखिएगा। कुल 118 है, उनमें से 118 में से धातुएं कितनी हैं, इक्यानवे हैं। अधातुएं कितनी हैं, 27 हैं। और जो उपधातु है वो कितनी है, 7 हैं।
अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? देखो आपसे पूछें पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे अधिक मात्रा में तत्व, तो आपको ऑक्सीजन लिखना है। लेकिन वो अगर आपसे पूछें कि पृथ्वी पर पाई जाने वाली सबसे सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली धातु कौन सी है, तो धातु में आपको एल्यूमिनियम लगाना है। पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है, तो पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली धातु है एल्यूमिनियम। कौन सी है? एल्यूमिनियम। अब जो आवर्त सारणी है, देखो आवर्त सारणी में कुल सात आवर्त हैं और अठारह समूह हैं। कैसे हैं सात? देखो आवर्त कैसे रहते हैं, जो कि क्षैतिज रहते हैं, और हॉरिजॉन्टल कौन रहता है? हॉरिजॉन्टल रहते हैं वर्ग, और आवर्त ऐसे रहते हैं। ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है? वर्ग, और ये बाएं से दाएं जाने पर क्या होता है? आवर्त होता है। मतलब ऐसे आवर्त जाते हैं, यहाँ से जो यहाँ होते हैं, और ऐसे क्या जाते हैं? वर्ग जाते हैं। तो वर, अब है वर्ग एक के तत्व क्या कहलाते हैं? वर्ग एक के तत्वों को क्या कहा जाता है? वर्ग एक के तत्वों को क्षारीय धातु कहा जाता है। आपसे पूछेंगे वर्ग एक के तत्व कौन से तत्व कहलाते हैं? क्षारीय धातु। वर्ग दो के तत्व कौन से कहलाते हैं? क्षारीय मृदा धातु। वर्ग दो से मतलब दो के तो हो गए, अब वर्ग तीन से बारह तक के तत्व कौन से कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं संक्रमण धातु। कौन से? संक्रमण धातु। अगला है वर्ग वर्ग पंद्रह के तत्व कौन से कहलाते हैं? वर्ग पंद्रह के तत्व कहलाते हैं निकोजन। वर्ग पंद्रह के तत्व कौन से कहलाते हैं? आपसे पूछेंगे किन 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 तत्वों को निकोजन बोलते हैं, तो वर्ग पंद्रह के तत्वों को किसको बोलते हैं? वर्ग पंद्रह के तत्वों को निकोजन बोला जाता है। किसके को? वर्ग पंद्रह के तत्वों को। वर्ग सोलह के तत्व कौन से होते हैं? वर्ग सोलह के तत्व होते हैं चैल्कोजन। वर्ग सोलह के तत्व को क्या बोला जाता है? चैल्कोजन। वर्ग पंद्रह के तत्व निकोजन। वर्ग सोलह के को क्या बोला जाता है? चैल्कोजन बोला जाता है। वर्ग सत्रह के तत्व क्या कहलाते हैं? हैलोजन। हैलोजन इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये समुद्र की सतह पर मिलते हैं। अठारह के तत्व क्या कहलाते हैं? उत्कृष्ट कहलाते हैं। और वर्ग चौदह के तत्व क्या कहलाते हैं? स्फटिक कहलाते हैं। पंद्रह और सोलह वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। पंद्रह को क्या बोलेंगे? निकोजन बोलेंगे। और सोलह को क्या बोलेंगे? चैल्कोजन बोलेंगे। और ये चैल्कोजन वर्ग सोलह में जो ऑक्सीजन, सल्फर ये जो आते हैं वर्ग सोलह में आते हैं। वर्ग चौदह के को बोलते हैं स्फटिक क्रिस्टलीय रूप में ये पाए जाते हैं, जैसे कि सिलिकॉन है, तो ये स्फटिक होते हैं। मेंडलीव आवर्त सारणी में वर्ग कितने थे? मेंडलीव आवर्त सारणी में मेंडलीव की जब आवर्त सारणी, अभी तो वर्तमान में सात हैं, मेंडलीव की में कितने थे? आठ थे। सबसे बड़ा आवर्त कौन सा है? सबसे बड़ा आवर्त, टोटल आवर्त कितने हैं? सात है। सबसे बड़ा आवर्त कौन सा है? सबसे बड़ा आवर्त है आवर्त छः, क्योंकि इसमें आते हैं कितने तत्व? इसमें आते हैं बत्तीस तत्व। सबसे बड़ा आवर्त कौन सा है? आवर्त छः है, क्योंकि इसमें कितने तत्व आते हैं? बत्तीस। सत्रहवें समूह को क्या बोलते हैं? हैलोजन बोलते हैं।
आधुनिक आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व, देखो अलग अलग पूछते हैं, आधुनिक आपसे ये भी पूछ सकते हैं हल्का गैस कौन सी है। अभी आपसे पूछ रहे हैं सबसे हल्का तत्व, आधुनिक आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व पूछ रहे हैं, तो तत्व है लिथियम। लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन होता है और आधुनिक आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व यही है। हैलोजन समूह में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? हैलोजन जो समूह होते हैं उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है सात। कितनी होती है? सात। अगला है हैलोजन समूह की संयोजकता कितनी होती है? हैलोजन समूह की संयोजकता होती है एक। हैलोजन समूह की संयोजकता कितनी होती है? एक होती है। तो हैलोजन समूह में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? सात। जैसे कि आप फ्लोरीन को लेके देखो, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये क्या होते हैं? ये हैलोजन होते हैं। अब जैसे फ्लोरीन की संख्या कितनी होती है? नौ। और उसको कैसे भरेंगे? दो और सात, इस तरह से भरेंगे तो सात लास्ट में है तो सात ही इसकी क्या हो जाएंगे, इसमें सात मुक्त इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। और इसकी संयोजकता पूरी करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए है, इसलिए हैलोजन की संयोजकता कितनी होगी? एक होगी। फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है। अगला है अक्रिय गैस समूह। कौन से गैस अक्रिय गैस समूह होती है? अक्रिय गैस समूह किसको बोलते हैं? तो अक्रिय गैस समूह क्या होता है? अठारहवें समूह को अक्रिय अक्रिय गैस समूह बोलते हैं। किसको बोलते हैं? अक्रिय गैस समूह अठारहवां, मतलब समूह अठारह में जो लास्ट वाला समूह है वो क्या कहलाता है? वो अक्रिय गैस समूह कहलाता है। इसको अक्रिय इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है जीरो। अब जब जीरो होगी तो कोई भी इलेक्ट्रॉन इधर उधर से घूमेगा ही नहीं, वो तो बंधा हुआ रहेगा। और जब बंधा हुआ होता है तो फिर क्या होता है? जब बंधा हुआ होता है तो कोई गति ही नहीं करेगा, तो वो कैसा कहलाएगा? वो अक्रिय कहलाएगा। अगला है पहले आवर्त में कितने तत्व हैं? पहले आवर्त में दो तत्व थे, एक तो हाइड्रोजन था और दूसरा क्या था? हीलियम। ब्रह्मांड में पाया जाने वाला सबसे अधिक तत्व, सबसे अधिक ब्रह्मांड में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ये पाया जाता है हाइड्रोजन। कौन सा पाया जाता है ब्रह्मांड में सबसे अधिक? हाइड्रोजन पाया जाता है। इसके बाद पाया जाता है हीलियम, उसके बाद पाया जाता है ऑक्सीजन। आपसे पूछे ब्रह्मांड में सबसे अधिक तत्व कौन सा पाया जाता है पूरे ब्रह्मांड में, तो है ना कौन सा पाया जाता है? हाइड्रोजन, हीलियम और ऑक्सीजन पाया जाता है। सबसे भारी धातु कौन सी है? सबसे भारी धातु है ऑस्मियम। कौन सी है सबसे भारी धातु? ऑस्मियम है। और इस ये कितनी है? ऑस्मियम का परमाणु क्रमांक कितना है? ऑस्मियम का परमाणु क्रमांक है छिहत्तर। अगला क्वेश्चन है गैसों की संख्या टोटल, जितनी आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें टोटल गैसों की संख्या कितनी है, कुल कितनी गैस है? तो ग्यारह गैस हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में गैसों की संख्या कितनी है? आधुनिक आवर्त सारणी में गैसों की संख्या है ग्यारह। कितनी है गैसेस? ग्यारह है।
काला धातु किसको बोलते हैं? काला धातु ग्रेफाइट को बोलते हैं। ग्रेफाइट का गलनांक क्वथनांक बहुत ज़्यादा उच्च होता है और इसको काली धातु भी कहते हैं। पेंसिल बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। कार्बन का ये अपर रूप है। कुल कुल गैसों की संख्या कितनी है? ग्यारह। मानव शरीर में सर्वाधिक उपस्थित, देखो अभी पूछा जा रहा था ब्रह्मांड में तो हमने लिखा हाइड्रोजन, अभी पूछ रहे हैं मानव शरीर में सबसे ज़्यादा कौन पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा मानव शरीर में पाया जाता है ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन ऑप्शन नहीं होगा तो फिर पाया जाता है कार्बन और फिर उसके बाद पाया जाता है नाइट्रोजन। तीन तत्व मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन और नाइट्रोजन। ऑक्सीजन पाया जाता है पैंसठ परसेंट, कार्बन पाया जाता है अठारह परसेंट और नाइट्रोजन पाया जाता है थ्री पॉइंट टू परसेंट। इनमें से कोई भी आपसे एक दे ना दे के भी पूछ सकते हैं। अगला है डी ब्लॉक के तत्वों को क्या बोलते हैं? डी ब्लॉक के तत्व संक्रमण तत्व कहलाते हैं। और डी ब्लॉक के तत्व कैसे होते हैं? संक्रमण तत्व। मुक्त अवस्था में कौन से तत्व पाए जाते हैं? मुक्त अवस्था में कौन से तत्व पाए जाते हैं? सोना, चांदी। मुक्त अवस्था में सोना और चांदी पाए जाते हैं। मुक्त अवस्था में कौन पाया जाता है? मुक्त अवस्था में सोना और चांदी पाए जाते हैं। अगला है, ऐसी कौन सी धातु, ये व्यापम में पूछा गया है, ऐसी कौन सी धातु है जिसे हाथ पे रखते हैं और हाथ पे रखते ही, हथेली पे रखते ही वो पिघल जाती है? हथेली पे रखते ही वो पिघल जाती है, वो कौन सी धातु होती है? तो वो होती है सो सॉरी गैलियम। गैलियम धातु हथेली पे रखने से ही पिघल जाती है। आवर्त सारणी में सर्वाधिक यौगिक बनाने वाले तत्व कौन सा है? सबसे ज़्यादा यौगिक बनाता है आवर्त सारणी में कार्बन। कौन सबसे ज़्यादा यौगिक बनाता है आवर्त सारणी में? तो आवर्त सारणी में सबसे ज़्यादा यौगिक बनाता है कार्बन। कौन बनाता है? कार्बन। कार्बन योग जो आवर्त सारणी में सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला तत्व है। चांदी की विद्युत चालकता सर्वाधिक होती है और चांदी का परमाणु क्रमांक सैंतालीस होता है। हीरा एक अधातु है, याद रखिएगा, हीरा धातु नहीं है, हीरा एक अधातु है और इसमें चमक पाई जाती है। हीरा क्या है? हीरा एक अधातु है। क्वेश्चन आता है हीरा क्या है? यौगिक है, मिश्रण है, धातु है, अधातु है, तो हीरा एक अधातु है। ये बहुत बार पूछा गया। ये ऐसे प्रश्न हैं जो कभी ना कभी किसी न किसी एग्जाम में पूछे ही जा रहे हैं। ऑर्गन सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली अक्रिय गैस है। सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी होती है? तो वो है आर्गन। कौन सी है? आर्गन। अक्रिय गैसों की कुल संख्या कितनी है? सात है। कौन कौन सी हैं? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और ऑगेंसियम। ये सात जो हैं वो अक्रिय गैस हैं। कौन सी हैं? सात। आपसे पूछेंगे जैसे आपसे टोटल गैस कितनी है? ग्यारह। अक्रिय गैस कितनी है? सात। ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा। अक्रिय गैस कितनी है? सात। सबसे चमकदार धातु सारणी कौन सी है? प्लेटिनम। सबसे चमकदार धातु सारणी कौन सी है? सबसे चमकदार धातु सारणी है प्लेटिनम।
अगला है पिंच ब्लेंड। पिंच ब्लेंड किसका अयस्क है? पिंच ब्लेंड यूरेनियम का अयस्क है। पिंच ब्लेंड किसका अयस्क है? यूरेनियम का। किस धातु का या किस तत्व का ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है? हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है। फ्लोरीन कौन सी धातु, अभी आबकारी के एग्जाम में आया था, फ्लोरीन <coughs> सबसे अधिक ऋण विद्युतीय कौन कौन सी धातु है? तो सबसे अधिक जो ऋण विद्युतीय धातु है वो है फ्लोरीन। कौन सी है? फ्लोरीन सबसे अधिक ऋण विद्युतीय है। सबसे भारी अक्रिय गैस कौन सी है? सबसे भारी अक्रिय गैस कौन सी है? सबसे भारी अक्रिय गैस है रेडॉन। कौन सी है सबसे भारी अक्रिय गैस? रेडॉन। अक्रिय गैस में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? जीरो। नाइट्रोजन वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। कौन? नाइट्रोजन। सिलिकॉन, बोरॉन और जर्मेनियम ये अधातु हैं। कौन कौन सी? सिलिकॉन, ब्रोमीन और जर्मेनियम। तारे में कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? हाइड्रोजन। कौन सा? हाइड्रोजन। अजनबी गैस या स्ट्रेंजर गैस किसको बोलते हैं? जिनोन को। भविष्य की धातु कौन सी है? टाइटेनियम। भविष्य का ईंधन कौन सा है? हाइड्रोजन। दोनों में अंतर रखिएगा। भविष्य की धातु पूछे तो टाइटेनियम, नया ईंधन पूछे तो भविष्य का ईंधन पूछे तो एच टू। अगला है नया आधुनिक सारणी बनाने में एक अक्रिय गैस जोड़ी है लास्ट में, उसका नाम कौन सा है? ओगानसन। ओगानसन जो है, जो अक्रिय गैस है और इसको अभी लास्ट में ही जोड़ा है। इसका परमाणु क्रमांक कितना है? इसका परमाणु क्रमांक है 118। नया आधुनिक सारणी सारणी में जो अक्रिय गैस जोड़ी है वो कौन सी है? ओगनसन। उसका परमाणु क्रमांक कितना है? 118। मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? ऐसा कौन सा खनिज है जो मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है कैल्शियम। खनिज पूछ रहे हैं, मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? कैल्शियम है। सबसे ज़्यादा आयनन विभव किसका है? सबसे ज़्यादा आयनन विभव है हीलियम का। किसका आयनन विभव सबसे ज़्यादा है? हीलियम का आयनन विभव सबसे ज़्यादा है। किसका आयनन विभव सबसे ज़्यादा है? हीलियम का। याद रखिएगा। आयनन विभव किसका, आयनन विभव क्या होता है? किसी भी परमाणु में से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितना ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो आयनन विभव कहलाता है और सर्वाधिक है हीलियम का। ऐसी अधातु जो विद्युत की सुचालक हो ग्रेफाइट है। प्लेटिनम को सफ़ेद सोना भी कहा जाता है। किस धातु को सफ़ेद सोना बोलते हैं? प्लेटिनम को सफ़ेद सोना बोलते हैं और ये विश्व का सबसे महंगा तत्व है, ये भी याद रखिएगा। प्लेटिनम को सफ़ेद सोना बोलते हैं और ये विश्व का सबसे महंगा तत्व है। कौन? प्लेटिनम।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, कमेंट ज़रूर करा कीजिए। मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आ रही हूँ जो आपको पटवारी में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। कमेंट करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए और वीडियो लेके आते हैं। और दूसरा कमेंट का ये माध्यम रहता है कि आपका और मेरा बात का एक तरीका वही है कमेंट में ही, क्योंकि मैं लाइव वीडियो नहीं लेके आती हूँ। तो कमेंट करते हैं तो मुझे पता रहता है कि कौन कौन मेरे वीडियोज़ देख रहे हैं। और एक लाइक भी किया कीजिए और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर ज़रूर किया कीजिए, अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर, अपने टेलीग्राम में और फेसबुक पर वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। इसके अलावा अगर आपने मेरी इंस्टा पर अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टा पर मुझे फॉलो कर लीजिएगा। Akanksha one nine five seven मेरी इंस्टा आईडी है, akanksha उन्नीस सौ सत्तावन। यहाँ भी आपको महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहेगा, साथ में आपको यहाँ बहुत अच्छे अच्छे मोटिवेशनल थॉट मिलते रहेंगे एग्जाम के बाद, तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव करा दीजिएगा, six two six zero one nine zero nine double four पर मुझे व्हाट्सएप करके हाई लिख के भेज दीजिएगा और अपना नाम भेज दीजिएगा, तो मैं नंबर सेव कर लूँगी। स्टेटस पे जो क्वेश्चन डाल रही हूँ वो आपको, आपका नंबर सेव रहेगा तो वो आपको मिलता रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे भारी ऐसी कौन सी आ, कौन सी ऐसी उत्कृष्ट धातु है जो सबसे भारी है? तो वो है रेडॉन। कौन सी है? रेडॉन है और ये वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। जुड़वा तत्व किसको बोलते हैं? लेड और जिंक को। जुड़वा तत्व किसको बोलते हैं? लेड और जिंक सबसे जुड़वा, सबसे ज़्यादा जुड़वा तत्व है। किसको बोलते हैं जुड़वा तत्व? लेड का सिंबल होता है पीबी और जिंक का होता है जेड एन, और ये दोनों ही जुड़वा तत्व है। लेड और जिंक क्या है? लेड और जिंक जुड़वा तत्व है। कौन से तत्व जुड़वा तत्व है? लेड और जिंक जुड़वा तत्व है। अगला है जर्मेनियम व एंटीमनी धातु व अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करते हैं, इसलिए ये कौन से धातु, कौन से तत्व कहलाएंगे? ये उपधातु कहलाएंगे। ये उपधातु है जो क्या करते हैं? जो धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करते हैं। धातु अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित कौन करता है? जर्मेनियम व एंटीमनी। धातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं? धातुओं के ऑक्साइड होते हैं क्षारीय, और अधातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? अम्लीय होते हैं। याद रखिएगा, धातु के कैसे होते हैं? क्षारीय, और अधातु के कैसे होते हैं? अम्लीय। एल्यूमिनियम, जिंक व टिन के ऑक्साइड उभयधर्मी होते हैं। एल्यूमिनियम के ऑक्साइड कभी-कभी उदासीन हो जाते हैं। एल्यूमिनियम के कैसे हो जाते हैं? उदासीन। और जिंक और टिन के जो ऑक्साइड होते हैं वो उभयधर्मी होते हैं। धातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय। अधातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? अम्लीय। ये क्वेश्चन आए हुए हैं। धातुएं कैसी होती हैं? धातुएं होती हैं अपारदर्शी। धातुएं कैसी होती हैं? अपारदर्शी होती हैं।
सोडियम पोटेशियम का गलनांक उच्च नहीं होता है। सोडियम और पोटेशियम का गलनांक उच्च नहीं होता है और ये जल्दी गल जाती हैं। सोडियम और पोटेशियम का गलनांक क्या होता है? उच्च नहीं होता है। धातुएँ कैसी होती हैं? अपारदर्शी होती है। धातुएँ पारदर्शी नहीं होती हैं, धातुएँ अपारदर्शी होती हैं। और सोडियम और पोटेशियम का गलनांक उच्च होता है। धातुएँ ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती हैं। ऐसी धातु अधातु जो ठोस अवस्था में होती है वो है गंधक। गंधक ऐसी अधातु है जो ठोस अवस्था में पाई जाती है। आपसे पूछते हैं कि पूरे आवर्त सारणी में ऐसा कौन सा तत्व है जो कि ठोस अवस्था में होता है? तो अधातु, कौन सी ऐसी अधातु है जो ठोस अवस्था में होती है? तो वो है गंधक। गंधक जो कि सल्फर कहलाती है, ये एक अधातु है और ठोस अवस्था में रहती है। कौन सी ऐसी एक अधातु है जो द्रव अवस्था में रहती है? तो वो है ब्रोमीन। कौन सी एक अधातु है जो गैस अवस्था में रहती है? वो है ऑक्सीजन। इसका मतलब क्या हो रहा है? इसका मतलब अधातुएं ठोस, द्रव और गैस तीनों ही अवस्था में रहती हैं। ठोस अवस्था की धातु कौन सी है? गंधक। द्रव की कौन सी है? ब्रोमीन। गैस की कौन सी है? ऑक्सीजन। ये तीनों ही मतलब इसका क्या निकल रहा है कि धातुएं ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्था में रहती हैं। धातुओं का गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है और अधातुओं का कम होता है। फ्रेंड्स, आगे के क्वेश्चन पढ़ने से पहले अगर आप प्रबंधन की तैयारी कर रहे हैं पटवारी के लिए तो आप हमारे ये एमसीक्यू की एमसीक्यू की ई बुक ले सकते हैं। नाइन्टी रुपीज़ की आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी। इसमें आपको पूरे के पूरे प्रबंधन के सभी टॉपिक कवर मिलेंगे और आप इसको पीडीएफ के थ्रू भी अपना आपको रिवीजन करना है तो आप इसके पीडीएफ से आंसर मिला के अपना रिवीजन कर सकते हैं। हर प्रश्न के नीचे उसका आंसर दिया हुआ है। इसके अलावा ये मेरे करंट अफेयर्स की प्रश्नोत्तरी है, इसमें 1400 प्लस एमसीक्यू है और छः महीने का करंट अफेयर्स के पूरे ऑब्जेक्टिव इसमें कवर किए गए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसकी आप प्रिंट निकलवा के घर में बैठकर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अगला है एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स की है बुकलेट, ये 11 बुकलेट आपको मिलती हैं और इसके साथ आपको मिलता है एक व्हाट्सएप का ग्रुप। जैसे मैं वीडियोस आपको बना रही हूँ, इन सभी वीडियोस की पीडीएफ हमारे इन्हीं ग्रुप में दे दी जाती है और इसी प्रकार की और भी पीडीएफ बना बना के, पिक्चर बना बना के आप लोगों को क्वेश्चन याद कराए जाते हैं। अगर आपने हमारे पटवारी के नोट्स लिए होंगे तो पटवारी के नोट्स के साथ भी आपको एक ग्रुप मिला होगा। उस ग्रुप में बहुत शानदार तैयारी कराई जा रही है। हर वक्त क्वेश्चन भेजे जाते हैं, वहाँ हर पल हर मिनट में क्वेश्चन भेजे जाते हैं, एक एक दो दो क्वेश्चन करके भेजे जाते हैं, तब कि आपको तुरंत के तुरंत वो याद हो जाए। और आपको एक रजिस्टर बनवाया गया है ग्रुप के लिए, जो ग्रुप में दे रही हूँ वही आपको पढ़ना है। अगर आप नोट्स पढ़ते भी नहीं, अगर आप हमारा ग्रुप ही पढ़ लेते हैं तो आपकी बहुत शानदार तैयारी हो जाएगी। ये मध्य प्रदेश की ई बुक है जिसकी प्राइस उनचास रुपये है। तो अगर आप ये ई बुक लेना चाहते हैं, पटवारी के नोट्स लेना चाहते हैं या M P P S C pre के नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ कहाँ के थे? मेंडलीफ जो थे, जिन्होंने सबसे पहले आवर्त सारणी दी थी, वो कहाँ के थे? तो वो थे रूस के। मेंडलीफ कहाँ के थे? मेंडलीफ रूस के थे। जल तथा कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्साइड कैसे होते हैं? जल तथा कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्साइड कैसे होते हैं? उदासीन होते हैं। जल तथा कार्बन मोनोऑक्साइड, जल और कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्साइड कैसे होते हैं? जल और कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्साइड उदासीन होते हैं। ट्रायड नियम किसने दिया था? ट्रायड, ट्रायड नियम किसने दिया था? तो ट्रायड नियम दिया था डोबेराइनर ने। ट्रायड नियम किसने दिया था? ट्रायड नियम दिया था डोबेराइनर ने। याद रखिएगा, इन्होंने बताया था कि जो परमाणु में हम संबंध तीन तत्वों के द्वारा भी बता सकते हैं, तीन तीन तत्वों के जोड़े बना दिए थे और बताया था कि जो बीच वाला तत्व है वो पहले और तीसरे तत्व के परमाणु भार के औसत के बराबर होता है, उनके औसत के योग के बराबर होता है। ये ट्रायड नियम दिया था डोबेराइनर ने। अष्टक नियम किसने दिया था? अष्टक नियम दिया था न्यूलैंड ने। अष्टक नियम किसने दिया? न्यूलैंड ने। हर आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के समान होते हैं, ये दिया था अष्टक नियम के। अष्टक नियम के अनुसार क्या बोला था कि हर आठवें तत्व के गुण जो होते हैं वो पहले उसके सब तत्व के समान होते हैं। अगला है मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस किसके बेस पे थी? देखो अभी जो आधुनिक सारणी है वो किसने दी थी? मॉस्ले ने। और जो पुरानी आवर्त, सबसे पहले आवर्त सारणी किसने दी थी? मेंडलीफ ने दी थी। मॉस्ले ने दी थी 1913 में और मेंडलीफ ने दी थी उन्नीस सौ छप सॉरी अठारह सौ छप्पन में। मेंडलीफ की आवर्त सारणी जो है वो परमाणु भार के बराबर, मतलब मेंडलीफ की आवर्त सारणी जो बनाई गई है वो परमाणु भार के अनुसार बनाई गई है, मतलब परमाणु भार के अकॉर्डिंग बना तत्व रखे गए हैं। जबकि मोस्ले की आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक के आधार पर तत्व रखे गए हैं उनकी बढ़ती हुई संख्या पर। क्षैतिज पंक्ति को आवर्त कहते हैं, जो इस प्रकार से जाती है, वन टू थ्री, आवर्त में बाएं से दाएं, और जो वर्ग होते हैं वो ऊपर से नीचे जाते हैं। सर्वाधिक विषैली धातु कौन सी है? प्लूटोनियम है। सर्वाधिक विषैली धातु कौन सी है? प्लूटोनियम। सबसे हल्का तत्व अधातु में, हाइड्रोजन एक अधातु है और ये सबसे हल्की तत्व है अधातुओं में। आपसे पूछे अधातुओं में सबसे हल्का कौन है, तो अधातुओं में सबसे हल्का तत्व है हाइड्रोजन। कौन सा है? हाइड्रोजन। सबसे हल्की धातु कौन सी है? लिथियम। द्रव धातु कौन सी है? मरकरी या पारा। द्रव अधातु कौन सी है? ब्रोमीन। दूसरा सबसे अच्छा सुचालक, जैसे कि चांदी है सबसे ज़्यादा सुचालक है, उसके बाद अगर बात की जाए तो कौन है? कॉपर है। कौन है? कॉपर। सबसे अधिक क्रियाशील धातु, जो बहुत ज़्यादा क्रिया करती है, धातु पूछ रहे हैं तो सबसे ज़्यादा क्रियाशील धातु हो जाएगी सीजियम, और सबसे ज़्यादा क्रियाशील अधातु हो जाएगी फ्लोरीन।
क्रियाशील धातु कौन सी हो जाएगी? सीजियम। और क्रियाशील अधातु क्या हो जाएगी? फ्लोरीन हो जाएगा। दोनों ही इफेक्ट याद रखिएगा। क्रियाशील धातु है सीजियम और क्रियाशील अधातु है फ्लोरीन। उच्चतम गलनांक वाली धातु जो जिसका गलनांक बहुत उच्च होता है वो होती है टंगस्टन। कौन सी होती है? टंगस्टन। टंगस्टन का सिंबल डब्लू होता है और उच्च गलनांक वाली ये धातु होती है। कौन सी है टंगस्टन? उच्च गलनांक वाली धातु। सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सीजियम है। और सबसे अधिक क्रियाशील अधातु कौन सी है? फ्लोरीन है। उच्चतम आयनन विभव किसका होता है? हीलियम का। और निम्नतम आयनन विभव किसका होता है? सीजियम का। किसका होता है निम्नतम आयनन विभव? सीजियम का निम्नतम आयनन विभव होता है। उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व होता है फ्लोरीन, मतलब इलेक्ट विद्युत ऋणात्मकता पाई जाती है फ्लोरीन में और इलेक्ट्रॉन बंधुता होता है क्लोरीन में। विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व पूछा जाए तो फ्लोरीन हो जाएगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला पूछा जाए तो इलेक्ट्रॉन बंधुता में हो जाएगा क्लोरीन। दोनों में अंतर याद रखिएगा। सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन सा है? सबसे प्रबल ऑक्सीकारक है फ्लोरीन। प्रबल ऑक्सीकारक कौन है? फ्लोरीन। और प्रबल अपचायक कौन सा है? लिथियम। ये दोनों भी बहुत महत्वपूर्ण है। प्रबल ऑक्सीकारक फ्लोरीन है और प्रबल अपचायक है लिथियम। समूह सोलह के तत्व क्या कहलाते हैं? कॉल्कोजन। कॉल्कोजन समूह को ऑक्सीजन समूह भी कहा जाता है। कॉल्कोजन समूह को क्या बोला जाता है? ऑक्सीजन समूह भी बोला जाता है। समूह सोलह में उपधातु कौन सी है? समूह सोलह जो कि ऑक्सीजन सल्फर वाली वर्ग है, उसमें किसको, कौन सी उपधातु है? वो है पोलोनियम। समूह सोलह के कौन से शब्द हैं? ये हैं ऑक्सीजन, सल्फर जो है, सेलेनियम है, तो ये पोलोनियम है। ये क्या कहलाते हैं? समूह सोलह के तत्व। समूह सोलह के तत्वों को अयस्क बनाने वाले तत्व भी बोला जाता है क्योंकि ये अयस्क बनाते हैं। आवर्त सारणी का तेरहवां वर्ग कौन सा है? तेरहवां वर्ग में आते हैं बोरोन, एल्युमिनियम, गैलेनियम, इरिडियम, तो ये सब टाइटेनियम, ये काय में आते हैं? तेरहवें वर्ग में, आवर्त सारणी के तेरहवें वर्ग में आते हैं। मानव निर्मित तत्व पूछा जाए अब वर्तमान में तो चौबीस है। मानव निर्मित तत्व वर्तमान में पूछा जाए तो कितने हैं? चौबीस, अगर बीस नहीं दिया हो। कार्बन परिवार कौन सा कहलाता है? समूह चौदह का परिवार कार्बन परिवार कहलाता है। इसमें कार्बन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, टिन है, लेड है। तो ये किसमें कहला, ये अधातु के रूप में बंधे हुए, टिन, ये लेड, ये क्या होते हैं? ये अधातु के रूप में बंधे हुए होते हैं। और ये कौन से तत्व कहलाते हैं? ये समूह चौदह के तत्व कहलाते हैं। कार्बन परिवार कौन सा कहलाता है? समूह चौदह का तत्व कहलाता है। और ये जरूर याद रखिएगा, सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन सा है? फ्लोरीन है। और सबसे प्रबल अपचायक कौन सा है? लिथियम है। ऑक्सीकारक अपचायक दोनों का ही याद रखिएगा। प्रबल ऑक्सीकारक फ्लोरीन है और प्रबल अपचायक है लिथियम। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। लिथियम इसलिए है क्योंकि वो जो हाइड्रोजन को आसानी से ही हाइड्रोजन के साथ आसानी से ही निकाल देते हैं, जुड़ जाते हैं, तो वो प्रबल अपचायक हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, लगभग सौ क्वेश्चन आज मैंने कराए हैं, बहुत ही शानदार प्रश्न हैं। यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन सीधे सीधे मिलेंगे। क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.